नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, आज हम बात करेंगे कि गर्भावस्था के दौरान क्या कपड़े हाथ से धोने चाहिए। जी हाँ, गर्भावस्था के दौरान जब आप हाथ से कपड़े धोते हैं तो उसमें क्या प्रॉब्लम होती है। देखिए, एक से लेके तीन महीने तक, चार महीने तक आपको बिल्कुल भी पैर से बैठकर कपड़े नहीं धोने चाहिए। इससे क्या प्रॉब्लम होती है? ब्लीडिंग होने की समस्या हो जाती है, पैर में सूजन आ जाती है, हाथों में सूजन आ जाती है, बीपी हाई होने की समस्या हो जाती है और ज़्यादा देर पानी में रहने से बीमार भी हो जाते हैं, क्योंकि उस टाइम पे आपको आपका हार्मोन जो है थोड़ा सा चेंज हुआ हुआ होता है और शरीर जो है बिल्कुल अच्छा काम नहीं करता है शरीर। तो उस टाइम पे जब आप उकड़ू बैठ के कपड़े धोते हैं या फिर जो है आप कपड़ों को पैरों के बल बैठ करके धोते हैं तो आपको ये समस्या हो सकती है। क्यों चाहती है आपकी ऐसी समस्या हो? अब आपके क्वेश्चन होगा कि हमारे तो बड़े बुजुर्ग भी ऐसे ही धोआ कर धोया करते थे, पहले की लेडीज भी तो धोया करती थी। हाँ, धोया करती थी, लेकिन पहले के ज़माने में सारी फैमिली साथ साथ रहा करती थी। जब तीन महीने तक किसी को प्रेग्नेंट लेडी होती थी तो उसे कपड़े नहीं धोने देते थे, क्योंकि जब कपड़े आप धोते हो बैठ करके आपको ब्रश भी ब्रुश भी मारना पड़ता है और हाथों से रगड़ करके कपड़े धोने पड़ते हैं। और अगर आपको कोई दिक्कत है, आपके साथ कोई नहीं है, आप अकेले रहते हैं, अगर आपसे हाथ से धोने की मजबूरी भी है तो आप किसी पीढ़े पे बैठे या फिर ऊंचे पाटे पर बैठे जिसका थोड़ी सी ऊंचाई हो, उस पाटे पर बैठ करके आप धोएं। बार बार ऊंची नीची ऐसी अवस्था ना हो, इस चीज का भी आपने ध्यान रखना है। तो ये आपको जो दिक्कत मैंने बताई है वो नहीं होगी, क्योंकि ये चीजें जब आप कपड़े धो लेती हैं उसके बाद बाल्टी में जब आप कपड़े उठाती हैं तो वो भी भारी हो जाता है। कपड़े में जब पानी डल जाता है तो वो बहुत भारी हो जाता है। उसके बाद जब नीचे झुक करके उठाते हैं तब बड़ी प्रॉब्लम हो जाती है, उससे पेट में दर्द हो जाता है, कमर में दर्द हो जाती है और उसके बाद असहनीय दर्द हो जाता है। और सबसे बात, बात है कि जो है कई बार गर्भ भी गिर जाता है, क्योंकि एक से लेके चार महीने तक आपको इतनी सतर्कता बरतनी है कि ये सब बातें लेडीज को ही पता होती है, बड़े बुजुर्ग को ही पता होती है। उनकी नज़र में ये बातें होती है कि इस बच्चे को ये हुआ है तो इसे चार महीने तक हमें ऐसे रखना है। उसके बाद आप कर लें, आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। ज़्यादा भारी चीज़ तो बाद में भी नहीं उठानी है, लेकिन आपको चार महीने बहुत संभल करके होना है। अगर नहीं है इतना टाइम तो तीन महीने तो आपको बिल्कुल ही रहना ही रहना है। आराम से एक एक कदम ध्यान से चलाना होता है, क्योंकि बहुत ज़्यादा उस टाइम पे नाजुक हालात होती है। आजकल अकेली रहती हैं तो ये चीज़ें बहुत ज़्यादा दिक्कत हो जाती है और उन्हें पता नहीं चलता है कि हम अच्छा खा रही हैं, अच्छा पी रही हैं, फिर ऐसे क्यों हो रहा है हमारे साथ। जो साथ में उनके पति हैं वो भी डिस्टर्ब हो जाते हैं, क्योंकि कोई बड़े बुजुर्ग तो है नहीं। जब बड़े बुजुर्ग होते हैं वो नॉर्मल सी बातें होती हैं और वो बिल्कुल एकदम बता देती हैं। अब जब कोई आदमी ये छोटी छोटी प्रॉब्लम हो जाती है तो आदमी कितनी बार उनको लेकर के आप डॉक्टर के लेकर के जाएंगे या फिर आप डॉक्टर के पास इतनी बार जाएंगी, कुछ समझ में नहीं आता है क्या करें। तो आप जब ये सतर्कता बरत के काम करेंगे, जब आपको कपड़े धोने पड़ रहे हैं और आपकी मजबूरी है, तो आप ऊंचाई वाले पट्टे पर धीरे धीरे हाथ से मसल करके उन्हें आप धीरे धीरे से उठ ऐसे एक बाल्टी में रख के धीरे धीरे सुखा दे, भारी चीज ना उठाएं। जब आप कपड़े को ब्रश मारती हैं या फिर मसलती हैं तो वो नीचे ऊपर बच्चे को बड़ी अंदर से जो है आपका पेट अंदर से बिल्कुल दिक्कत आती है, उस पेट को बहुत दिक्कत आती है और उसके बाद नसें जो है एकदम अकड़न हो जाती है और फिर दर्द शुरू हो जाता है। क्या आप चाहती हैं कि आपको दर्द शुरू हो? आप मेरी फैमिली हैं और मैं नहीं चाहती कि कोई भी बच्चे को ये प्रॉब्लम हो। अगर आपके पास बड़े बूढ़े हैं तो आप ये बात पूछेंगे तो वो आपको एकदम बताएंगे कि हाँ ये सही है। आप फ़ोन करके पूछें, आप किसी अपने बड़े बुजुर्ग से, अपनी मम्मी से, नानी से, दादी से, सास से, कोई आपके बड़े बुजुर्ग में और बड़े हैं तो उनसे आप पूछें। अगर वो बताते हैं तो उस तरह से आप करें। कई बार बड़ों को भी नहीं पता होता है, तो आप ये चीज़ें ज़रूर अपनाएं। देखिए मैं आपको बिल्कुल भी गलत नहीं बताऊंगी, क्योंकि आप मेरी सब्सक्राइबर फैमिली हैं और मैं नहीं चाहती कि मैं आपको कोई भी बात गलत बताऊं, क्योंकि एक बार गलत बता देने से उसके बाद किसी को जो है प्रॉब्लम हो जाती है और उसके बाद बहुत पाप लगता है, क्योंकि आप एक जीव नहीं होते हैं, आप दो जीव होते हैं। दो जीव का पुण्य इतना मिलता है, जब मैं आपको बता रही हूँ तो मुझे दो दो जगह का पुण्य मिल रहा है, क्योंकि आपका पुण्य भी मिल रहा है और जब आपका पेट में जो बच्चा है, जो आत्मा है, उसका भी मुझे पुण्य मिल रहा है। क्यों? क्योंकि मैं आपको अच्छी बातें बता रही हूँ और उसका भी भला हो रहा है, आपका भी भला हो रहा है। आप उस टाइम पे बहुत प्रॉब्लम में होती है, बहुत ज़्यादा नाजुक स्थिति आपकी होती है और उस टाइम पे अगर कोई सहारा ऐसा मिल जाए, अगर कोई अच्छी बातें अगर आपको मिल जाती है, समझने वाली बात, तो आपको बिल्कुल बगैर पैसे खर्च करे हुए आप ये चीज़ से बच सकती हैं। आप समझ रही हैं मैं क्या कहना चाहती हूँ? मैं चाहती हूँ कि हर जो माँ है, जो बच्चा है, उन्हें अच्छी सी इस बात की जानकारी होनी चाहिए। अगर आप ये चीज़ करती हैं तो प्लीज़ थोड़ा ध्यान से करें, आपकी मजबूरी है तब, नहीं तो आप किसी को, बड़े बुजुर्ग को या किसी को अपने साथ आप रखें जो कि आपको इस चीज़ का ज्ञान दे सके या फिर वो काम कर सके। आपको इतनी काम करने की दिक्कत नहीं आएगी। तो आपको आराम से आपका बेबी जो है जब तीन महीने निकल जाएंगे, थोड़ी सी नाजुक स्थिति, क्योंकि उन तीन चार महीने में बहुत उल्टियां होती है, हर चीज में स्मेल आती है, आटे में आती है, कईयों को पानी में आती है, कईयों को सब्जी में आती है, कईयों को तेल में आती है, कईयों को घी में आती है, मतलब कईयों को हर चीज में आती है। अब ये चीज तो लड़के लोग तो ये बात समझते नहीं है, जो हस्बैंड वगैरह होते हैं वो समझते नहीं है और वो चिड़चिड़ी हो जाती हैं, पड़ी रहती हैं। वो बेचारे कुछ दे देते हैं या फिर डॉक्टर के पास ले जाते हैं, वो जूस वगैरह दे देते हैं, कुछ समझ में नहीं आता क्या करें। लेकिन आप किसी बड़े बुजुर्ग की समझदारी से यह काम करेंगे या फिर जैसे मैं आपको बता रही हूँ वो काम करें, जो आपको अच्छा लगे वो जरूर खाएं। अगर कोई बाहर की चीज आपको खाने का मन कर रहा है और कोई बनाने वाला नहीं है तो थोड़ी मात्रा में खा ले, थोड़ी संतुष्टि आप ले लें, जिससे आपको ताकत आ जाएगी। ये मैं नहीं कहूंगी कि आप ये मत मंगा के खाइए, ये खाइए। जब आपसे बनाया ही नहीं जा रहा है तो आप तो कुछ तो बना मंगा के खाएंगी ना, वो आपको ताकत हो जाएगी। फिर उससे क्या होगा, आपको आ, एनर्जी मिलेगी और उसके बाद आपसे अच्छी तरह से काम भी हो जाएगा। और मैंने आपको बता रखा है कि गर्भावस्था के दौरान जो तीन चार महीने होते हैं उसमें कैसी चीजें लेनी चाहिए। अब बारिश का मौसम है तो इसमें बहुत ज्यादा बचाव करके रखना है, जो मैंने आपको बताया है वो जरूर आप रखें। एक दो कमेंट्स ऐसे भी आ जाएंगे क्योंकि नहीं ये सब चीजें जो है बेकार की बातें हैं। नहीं दोस्तों, ये बेकार की बातें नहीं है, ये औरतों की बातें हैं। औरतों की बातें जो हैं बेकार की नहीं होती है, पुराने जमाने से चली आ रही है, आगे भी चलती आ रही आएगी। हर बच, हर लड़की के जीवन में ये चीजें आती हैं, तो ये तजुर्बा होता है। हमने भी अपने बड़े बुजुर्ग से सीखा था और फिर कुछ तजुर्बा आया धीरे धीरे जिंदगी का, उसके बाद मैं आपको बता रही हूँ। ऐसे नहीं है कि कोई मेरी छोटी सी उम्र है और मैं आपको ये चीजें मन गढ़ंत कहानी से बता दूंगी या फिर मैं कहीं से देख के सुन के आपको बता दूंगी, ऐसे नहीं बताऊंगी। देखिए जो भी बच्चे हैं, मैंने कहा ना दो जीव होते हैं, दो जीव को अगर कहीं पर भी आपको प्रेग्नेंट लेडीज मिल जाती है, पहले के जमाने में तो उसको चाव से बुला करके खिलाते थे कि तुझे कुछ खाना है, तेरे कुछ मन में है, और वो हमें हमार हमें से भी हमसे भी पूछा करते थे अगर तुम्हें कुछ चाहिए तो मैं लाके दूं, और वो फटाफट लाके देते थे। क्यों लाके देते थे दोस्तों? हमें पुण्य मिलता है। जब मैं आप लोगों को ये चीजें बता रही हूँ और आप लोग मान लो आपकी कोई बेटी है या फिर आप खुद हैं, तो आपको ये कितना ज्ञान मिल रहा है और आपको समझ आएगी कि मुझे ये चीज नहीं करनी है तो मुझे घर बैठे पुण्य मिल जाता है। क्योंकि पुण्य कमाना कोई सरल काम नहीं है। अगर आप भी किसी को ऐसी सलाह देते हैं या कोई दो जीव को देखते हैं, उनके ऊपर आप दया करें, उनसे ऊपर आप बताएं, अच्छी बातें बताएं। कभी भी किसी को गलत शिक्षा नहीं देनी चाहिए, क्योंकि अगर आपकी गलत शिक्षा से किसी का गलत हो गया तो आपको पता है दो जीव, दो जीव जो होते हैं उनका बहुत बड़ी जो अंदर आत्मा होती है, जो बिल्कुल आत्मा नहीं दिखाई दे रही है, वो उसका बहुत ज्यादा पाप लगता है।
इसलिए मैं आपको गलत कभी भी नहीं बताऊंगी। अगर आपको लगता है कि ये वीडियो आपको थोड़ी सी भी आपको अच्छी लगी है तो प्लीज एक लाइक जरूर दीजिएगा और हाँ, इसे आगे शेयर करना नहीं भूलिएगा। इससे क्या होता है, किसी को पता नहीं किस टाइम पे इसकी जरूरत पड़ जाए। और ये चीज़ तो नॉलेज होनी चाहिए। आजकल बड़ों को भी कई बार नॉलेज नहीं होती, क्योंकि उनके पास भी कई बार नहीं होते साधन इस तरह से, वो नहीं किसी ने बताया होता तो वो भी ये चीज़ें नहीं जान पाती है। कोई बात नहीं, ये चीज़ें हर लेडीज़ के साथ होती है। तो ये जानकारी अगर नहीं थी आपको तो अभी आप जानें और इसे ज़्यादा से ज़्यादा औरों के पास पहुंचाएं, क्योंकि जब किसी और का भला होता है तो हमारा भला अपने आप ही हो जाता है। हमें कहीं और जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी जब हम किसी का भला करेंगे और हमारा अपने आप भला हो जाएगा। अगर आपके इससे संबंधित और कोई बातें रह जाती है तो आप मुझे कमेंट्स बॉक्स में जाकर के पूछ लेगा, मैं आपको जरूर बताऊंगी, तो आपको आपको अच्छी सी जानकारी मैं दे सकूं। ये मैंने अपने दिल से आपको बातें बताई है, अच्छी लगे तो प्लीज एक लाइक जरूर शेयर कीजिएगा। मिलती हूँ फिर से एक नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक आप लोग देखते रहिए Meenu mom and baby care. Thank you. नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप?